दोस्तों, आज हम बनाएँगे बहुत ही टेस्टी गेहूँ के आटे का Pasta, जो कि शाम की छोटी मोटी भूख हो या सुबह का नाश्ता, आप इसे बहुत ही आसानी से बना सकते हैं। ये आटा Pasta टेस्टी होने के साथ साथ काफ़ी हेल्दी भी होता है। बच्चों को तो बहुत ही ज़्यादा ये आटा Pasta पसंद आएगा। बच्चों के लंच बॉक्स में भी आप इसे दे सकते हो। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। बनाने के लिए मैंने यहाँ के बॉल ले लिया है। बॉल के अंदर हम एक कप गेहूँ का आटा डाल देते हैं। तो यहाँ पे अगर आटे में आपको थोड़ा सा नमक और रिफाइंड ऑयल डालना होगा तो एक चम्मच यहाँ पे ऑयल डाल सकते हैं। अब क्या करना है थोड़ा थोड़ा सा पानी डालते हुए हमें आटे का सख्त सा डो लगा लेना है। तो इस तरीके से क्या है, रोटी और पराठे से आटे का, आटे के डो को सख्त ही रखिएगा। तो यहाँ पे इस तरीके से हमें आटे को लगा लेना है। तो यहाँ पे हमारा आटा लग के तैयार हो चुका है। तो इसे ढक के रख देते हैं दस मिनट के लिए रेस्ट पे। तो यहाँ दस मिनट हो चुके हैं, आटे को हमें एक बार और मसल लेना है। तो एक बार ज़रूर आप लोग आटे को ज़रूर मसल लीजिएगा। तो अब क्या करना है, हमें आटे से छोटी छोटी सी लोइयाँ बना लेनी है। तो इस तरीके से देखिए हमें छोटी छोटी सी लोइयाँ बना लेनी, बहुत ही आसानी से फ्रेंड्स ये आटा Pasta बन के तैयार हो जाता है, काफ़ी हेल्दी भी होता है। तो इस तरीके से देखिए हमें लोई को बना लेना है और एक कप गेहूँ के आटे से हमारी आठ लोइयाँ बन के तैयार हो जाएँगी। यहाँ पे देखिए लोइयाँ बन चुकी हैं। तो अब क्या करना है, सूखा आटा ले लेना है, लोई के ऊपर लगा लगा लेना है और इसे बेल लेना है। तो इस तरीके से देखिए जब ये थोड़ा सा आपको लगे कि चिपक रहा है तो थोड़ा सा सूखा आटा यहाँ पे लगा सकते हैं। तो यहाँ पे क्या है, सूखा आटा लगा के हमें इसे बेल लेना है। तो ये देखिए हमने इसे अच्छी तरीके से पतला सा बेल लिया। जिस तरीके से हम रोटी वगैरह बनाते हैं सेम उतनी थिकनेस देखिए मैंने उतनी ही रखी हुई है। तो इस तरीके से हमें इसे बेल लेना है। यहाँ पे देखिए एक रोटी बन के तैयार हो चुकी है। तो इसी तरीके से हम यहाँ पे दूसरी भी बेल लेते हैं। तो इस तरीके से फ्रेंड्स बनाना भी बहुत ही ज़्यादा आसान है और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी भी बन जाता है। तो यहाँ पे देखिए हमारी रोटियाँ बन के तैयार हो जाती हैं। बहुत ही आसानी से फ्रेंड्स ये Pasta जो है बन जाता है। तो यहाँ पे देखिए हमने रोटियों को बना के रख लिया है। तो यहाँ पे देखिए आठ रोटी बन के तैयार हो चुकी हैं और ये देखिए मैंने एक ही साइज़ में पूरी रोटियों को बना लिया है। इसे कोई दिक्कत भी नहीं है, बड़ी छोटी भी हो जाएगी तो भी कोई दिक्कत नहीं है। अब क्या करना है, एक रोटी को ले लेना है। अब मैंने यहाँ पे देखिए चॉप स्टिक ले ली है, तो इसे ऑयल से ग्रीस कर लीजिएगा या तो कोई पेन वगैरह आप ले सकते हो, कुछ भी ले सकते हो। तो यहाँ पे क्या करना है, इसे रोल कर लेना इस तरीके से। देखिए यहाँ पे रोल कर लेना है और किनारों की साइड पे पानी लगा लेना है, जिससे क्या है ये खुले नहीं। अब इसे रोल कर देना है पूरा है। तो यहाँ पे देखिए बहुत ही आसानी से फ्रेंड्स ये रोल हो गया। अब क्या है, चॉप स्टिक को निकाल देना है। तो यहाँ से निकाल के हल्के हाथों से थोड़ा सा इसे रोल कर लेना है, थोड़ा सा ये और बड़ा हो जाएगा।
अब मैं दूसरा तरीका आपको बताती हूँ। तो दूसरा यहाँ पे हमें रोटी ले लेनी है और इस तरीके से हाथों से देखिए, हल्के हल्के हाथों से हमें इस तरीके से रोल कर देना है। फ्रेंड्स, हाथों से भी बहुत ही अच्छी तरीके से ये रोल हो जाता है। अब किनारों पे क्या है, पानी लगा लीजिएगा और इस तरीके से इसे रोल कर दीजिएगा। ये अच्छे से चिपक जाएगा और हल्के हाथों से इसे थोड़ा सा बड़ा कर लीजिएगा। और ये देखिए हमारे रोल बन के तैयार हो चुके हैं। तो आठ रोल हमने यहाँ पे बना लिए हैं। तो चलिए हम गैस की तरफ चलते हैं। गैस पे यहाँ पे हमने दो गिलास पानी रख दिया है गर्म होने के लिए। तो यहाँ पे मैंने आटे में नमक और ऑयल का इस्तेमाल नहीं किया था फ्रेंड्स। तो यहाँ पे मैं अब थोड़ा सा नमक डाल देती हूँ। आधा चम्मच यहाँ पे हम नमक डाल देते हैं और एक चम्मच यहाँ पे कढ़ाई में मैं रिफाइंड ऑयल डाल देती हूँ, ताकि जो Pasta हम बना रहे हैं ना फ्रेंड्स वो चिपकेंगे नहीं। तो इस तरीके से पानी को हमें गर्म होने देना है। जब पानी गर्म हो जाएगा तभी हम अपने रोल्स को डाल देंगे। तो यहाँ पे हमें एक एक करके सभी रोल्स को डाल देना है। तो यहाँ पे देखिए रोल को मैंने यहाँ पे पानी में डाल दिया है। पानी गर्म है तो क्या करना है, छः से सात मिनट के लिए इसे हमें पका लेना है। तो इसे हमें बॉईल कर लेना है। तो मैंने यहाँ पे ढक दिया है, बीच बीच में आप लोग एक बार चेक भी कर लीजिएगा। और ये देखिए छः से सात मिनट हो चुके हैं। ये देखिए साइज़ में भी बड़ा हो चुका है, आपको दिख भी रहा होगा वीडियो में। तो अब चलिए हम इसको निकाल लेते हैं। यहाँ पे हम इसे प्लेट में निकाल लेते हैं और इसे हमें ठंडा कर लेना है। ठंडा करने के बाद ही फ्रेंड्स आप इसे कट करिएगा। और ये देखिए मैंने इसे प्लेट में निकाल लिया है, तो इसे हमें ठंडा कर लेना है। तो ये रोल्स हमारे देखिए ठंडे हो चुके हैं। तो चलिए इसे हम कट कर लेते हैं। तो यहाँ पे देखिए मैं आधे आधे इंच पे इसे कट कर रही हूँ। तो आप अपनी इच्छा के अनुसार जिस भी शेप में आपको कट करना हो तो आप कट कर सकते हो, तिरछा भी इसे आप कट कर सकते हो। तो इस तरीके से देखिए हम इसे कट कर लेते हैं। और फ्रेंड्स इसमें लेयर अच्छी आनी चाहिए, क्योंकि अगर आप जैसे ज़्यादा मोटा रोल बना दोगे ना फ्रेंड्स तो क्या होगा, ये इसमें आटे का ही स्वाद आएगा। और ये देखिए इसमें लेयर देखिए आप लोग को दिख रही होगी। तो इस तरीके से लेयर आप मतलब अच्छी खुल के आई है। तो इसे साइड पे रख देते हैं और गैस के ऊपर एक कढ़ाई चढ़ा देते हैं। कढ़ाई में एक बड़े चम्मच ऑयल डाल देते हैं। ऑयल के गर्म हो जाने के बाद आधा छोटा चम्मच हम डालेंगे जीरा। जीरा देखिए हमारा चटक चुका है। तो यहाँ पे मैंने तीन से चार कली लहसुन की ले ली थी, उसको बारीक कट कर लिया था। फिर उसे डाल देते हैं हम और हल्का सा इसे भून लेते हैं। तो यहाँ पे देखिए लहसुन जो है हमारा भुन चुका है। तो एक बड़े साइज़ के प्याज को मैंने बारीक कट कर लिया था, वो डाल देते हैं। उसे भी हल्का सा हम भून लेंगे। हमें इतना भूनना है कि थोड़ा सा प्याज का कलर चेंज हो जाए और करीब तीन से चार मिनट के लिए हमें प्याज को भून लेना है। प्याज हमारे भुन चुके हैं तो हम हरी मिर्च डाल देते हैं। तो दो से तीन हरी मिर्च को बारीक कट करके डाला है। तो अगर आप बच्चों के लिए इस नाश्ते को बनाइएगा तो स्किप कर सकते हैं मिर्च को, या तो मिर्च जो होती है ना उसके बीज को आप लोग हटा के डाल दीजिएगा।
अब मैंने तो यहाँ पे टमाटर ले लिए थे बड़े साइज़ के, उसको मैंने ग्रेट करके ले लिया है। तो उसे डाल देते हैं और उसे एक से दो मिनट के लिए हमें भून लेना है। तो इस तरीके से देखिए फ्रेंड्स, तो यहाँ पे क्या है, आटा Pasta में जो टमाटर का फ्लेवर बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता है, थोड़ा सा यहाँ पे ज़्यादा इस्तेमाल करिएगा। तो मैंने यहाँ पे दो टमाटर का इस्तेमाल किया है फ्रेंड्स। तो देखिए यहाँ पे दो मिनट हो चुके हैं, टमाटर अच्छी तरीके से हमारे भुन चुके हैं। तो मसाले ऐड कर देते हैं। तो एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर डाल देते हैं, आधा चम्मच यहाँ पे कश्मीरी लाल मिर्च डाल दिया। इससे क्या है, आटा Pasta का कलर बहुत ही अच्छा आएगा। आधा चम्मच यहाँ पे गरम मसाला डाल देते हैं और यहाँ पे आधा छोटा चम्मच हम नमक डाल देते हैं और इसे अच्छे तरीके से मिक्स कर देते हैं। यानी कि हमें एक से दो मिनट के लिए मसालों को अच्छे तरीके से भून लेना है। तब तक भूनना है कि मसालों में से तेल छूट जाए। तो यहाँ पे इस तरीके से बीच बीच में हमें इसे चलाते भी रहना है। तो हम इसे ढक देते हैं। एक से दो मिनट हो चुकी है और बीच में मैंने इसे एक बार चलाया था, इसे फिर से हम एक बार चला देते हैं। और ये देखिए मसाले हमारे अच्छी तरीके से भुन चुके हैं। तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे सब्जियाँ ऐड कर देते हैं। सब्जियों में मैंने यहाँ पे शिमला मिर्च और गाजर बारीक कट करके डाल दिया। इससे क्या है ना, आटा Pasta जो बनेगा काफ़ी हेल्दी बनता है। बच्चे तो वैसे तो सब्जी खाते ही नहीं है, मनपसंद सब्जी आप यहाँ पे डाल सकते हो। चाहो तो आप यहाँ पे स्वीट कॉर्न भी डाल सकते हो। तो यहाँ पे दो से तीन चम्मच हम पानी डाल देते हैं ताकि मसाले हमारे तले से लगे नहीं और सब्जियाँ भी हमारी पक जाए। तो हम इसे क्या करते हैं, दो मिनट के लिए कवर कर देते हैं। दो मिनट के बाद देखिए सब्जियाँ हमारे अच्छे तरीके से पक चुकी हैं। एक से दो मिनट में आप बीच बीच में इसे चला भी लीजिएगा। तो इस तरीके से सब्जियाँ और मसाले अच्छी तरीके से हमारे देखिए भुन चुके हैं, कलर भी चेंज हो चुका है। तो हम यहाँ पे आधा चम्मच काली मिर्च का पाउडर डाल देते हैं, चाहे तो आप कूट के डाल दीजिए, इससे क्या है टेस्ट बहुत ही ज़्यादा अच्छा आता है। और इसे मिक्स कर देना है। अब यहाँ पे हम आटा Pasta को डाल देते हैं और इसे हम अच्छे तरीके से मसालों में मिक्स कर देते हैं और इसे हमें एक से दो मिनट के लिए पका लेना है ताकि आटा Pasta में मसालों का फ्लेवर अच्छी तरीके से आ जाए। तो इस तरीके से देखिए एक से दो मिनट हो चुके हैं और ये हमारा आटा Pasta बनके तैयार हो चुका है। तो अब क्या करते हैं, कटा हुआ हरा धनिया डाल देते हैं और इसे हम मिक्स कर देते हैं। और ये देखिए फ्रेंड्स, आटा Pasta बनके तैयार हो चुका है, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बना हुआ है। तो चलिए इसे सर्व कर लेते हैं। I hope video पसंद आया होगा आप लोगों को। वीडियो पसंद आए वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर करिएगा। चैनल पर नए सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।